प्रिती जिंटा को शक है कि उनके कुछ खिलाडी मैच फिक्सिंग से जुड़ी संदिक दगती विदियों में शामिल थे अंग्रेज एकबार इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट में या दावा किया गया है कि प्रिती जिंटा ने 8 अगस को BCCI अफसरों के साथ हुई मीटिंग में यह बात कबूली है प्रिती ने बैठक में कहा कि किंग सिलेवन पंजाब के कुछ खिलाडियों का संदिक दगती विदियों में शामिल होना संभाव है अगबार गैनुसर बैठक में प्रिती ने कहा कि मैंने इस तरह की संदिक दगती विदियों को करीब से देखा है इन्हें लेकर मैं पहले ही बोलना चाती थी लेकिन मेरी पास कोई ठोस सबूत नहीं थे FTII में बवाल केंपस से पाथ छात्र गिरफतार पुड़े पुलिस ने FTII के पाथ छात्रों को दंगा करने के आरोप में संस्थान से आधी रात को गिरफतार कर लिया हरदाल कर रहे छात्रों के एक समोह ने गत्सोमवार को संस्थान के निदेशक प्रशान्त पाथ रावे का घिराव कर लिया था वे अधूरे डिप्लोमा प्रोजेक्ट्स के तरकहीन एवं अनूचित आगलंद का विरोध कर रहे थे पुलिस ने बताये कि पाथ रावी की शिकायत के आधार पर पुलिस ने 15 छात्रों के खिलाफ प्राथमी की दर्श की जिन्वे से पाथ चात्रों को दंगा करने के आरोप में भारतिय दंड सहीता की धारा 353 के तहक गिरफतार किया गया गिरफतार कीगे चात्रों को डेककन पुलिस थाने में ले जाया गया है अब सरकारी स्कूलों में पढ़ेंगे नेताओं के बच्चे इलावाद हाई कोट ने अपने एतिहासिक फैसले में कहा कि यूपी के सभी सांसद, विधायक और सरकारी करमचारियों के बच्चों को सरकारी स्कूल में ही पढ़ाया जाए जो इस फैसले को नहीं मालेगा उसे नीजी स्कूलों की फीस के बराबर पैसा सरकारी स्कूल में जमा कराना होगा आदालत ने अपने फैसले में कहा कि MP, MLA, सरकारी अधिकारी, सरकारी कर्मचारी और सरकार से साहेता प्राप्त करने वाले लोगों के बच्चों की प्राइमरी शिक्षा सरकारी स्कूलों में ही दिलाई जाए जब तक ऐसे लोगों के बच्चे सरकारी प्राइमरी स्कूलों में नहीं पढ़ेंगे तब तक सरकारी स्कूलों की हालत नहीं सुद्रेगी हाई कोट ने अखिले सरकार को आदेश दिया है कि वो इस बारे में 6 महने में कानून बनाए यह आदेश अगले साल शुरू होने वाले नए सत्र से लागू किया जाएगा